तो आज हम 10th class के लिए जो उनकी chemistry की जो पहली unit है पहला चेप्टर है रसानिक अविक्री आएं एवं समीखर chemical reactions and equation तो इसके बारे हम discuss करेंगे तो आज हम केवर जो चेप्टर है उसका introduction समझाएंगे कि चेप्टर में हम रसानिक समीखर किसे कहते हैं और उसी के बारे नाज चर्चा करेंगे तो चेप्टर 4 अज़िस से पहले हमें मैधी पूर ब alignment अवस्यत कि ऐखो देखेंगे वह मैधी पूर बिंदु कों से हैं तो देखेंगे सबसे पहले हम यह पता हो चाहिए कि कि राजायनिक परिवर्थन और भौतिक परिवर्थन क्या होते हैं हम यहाँ पर जो पॉइंट ने डिसकस करेंगे पहला हमारा है राजायनिक परिवर्थन और जो सेकिंड पॉइंट है हमारा भौतिक परिवर्थन तो हम बात परें सबसे पहले राजायनिक परिवर्थन याने चैनिकल चैनलेश तो इसमें क्या होता है यानि राजायनिक परिवर्थन वे परिवर्थन होते हैं जिसमें अविक्रिया होने के पश्चा कोई नया पदार्थ वनेवा जिसके जो राजायनिक पुड़ है वो पहले वाले पदार्थ से अलग होंगे यानि जो प्रार्म में पदार्थ है उसके जो प्रोपर्टी है वे और जो नया पदार्थ बनेगा उसकी प्रोपर्टी है उनमें भिनता पाई जाएगी और रसानिक प्रवतन के अंतरगत प्रार्थ अपनी उन्हें प्रार्मिक अवस्ता में नहीं लोड़ते हैं हम बात करें इसके एक्जांबी के लिए जैसे आपका दूढ दूढ जैवारा र टही का बन ID को हमलेकर 119 कि Vis наague हुआ कि या क्यों परवतन यह वारा है रसानिक परवर्तन क्योंकि ।or दही दोनों की दूद की प्रोपर्टी अलग हैं दई की अलग है अगल इसमें जो हमारा दूद से दई यह लिगनम दई से दभारा दूद नहीं बना सकते अता ही हमारा किस प्रकार का परवर्थन है यह हमारा है रजानिक परवर्थन इसी प्रकार हमारा जैसे हम बोजन का के है तो बोजन का पचना वे भी हमारा क्या है रजानिक परवर्थन है या हम बात करें लोई पे जंग का लगना रजानिक परवर्थन है लेकिन हम बात करें वहतिक परवर्थन की तो वहतिक परवर्थन हमारे बे परवर्थन होते हैं जिसमें परात हमारा हम अगर जो चैनिंग आएगी हुए है उन्हें उसी अवस्था में लोट के आ सकता है जैसे हम का व गने न estiver लीका वहुक्प जराया तो बल Tap na canta One वह पर देने तो अफिर से हमारा उसी वूस्ता में आ जाएगा हमनों किसी लोई की चढ़को गरम किया विक कुष समय के लिए एक लेएसरड़य कम हो जाती है और हम उसे यह यह भारा थन-ड़णे पानी में एड़ devices के उसी अवस्था में जाए निए तो अधें हमारा बहुत प्रवर्बथन क्या चार add Amen जो अपनी oुझन तुम लग हो टृफन की शचा वे疾ग समय कोन हें वाफिज लेकिन रजानिक प्रवर्बथन में एशा नहीं होता है याने कुछ नया पदार दोनेवा हुए है उन्हें अपनी प्रावभी का वस्ता में नहीं आएवा तो इस तरह से हमारा ये बहुत तेक और रचानिक प्रवतन रहा हुआ अब हम बात करेंगे इसमें अब हम जब चेप्टर पढ़ेंगे तो यहां पर हम कुछ टेक्निकल वर् जो आएविकारक और दूज़रा रतवर यूस्तर में हुझ पाग ऑो यह लिए अधिकारक किसे कहते हैं पुस्य पाग किसे कहते हैं कि यानिए अबने अभिकारक नहीं समगरेंदो रेक्टेंट और वुद पाग निस होता हमारा दो फ्योंत्यट्रोड है तो आविकारक किस करा रहे हैं यानि किसी रसानी के लिए प्रारम में भाग लेने वाले जो पदार्थ हैं आविकारत प्रेलाते हैं जैसे हमने कोई रियक्शन कराई सकोथ है ए प्लस भी कोई दो पदार्थ हैं हम ने इन दोनों को आपस में मिलाया तो जब A और B आपस में मिले इन्हों ने C प्लस D नई बनार्थों का लिर्मात किया तो यहां पे A और B ये दोनों हमारी क्या कहलाएं इए यह इमिद्द आविकारत उनको कहेंगे आविकारत और C प्लस D है यह क्या कहलाएंगे उत्पाद याने यह हमारे रेक्टेंट यह क्या कहलाएंगे प्रोड़क्ट याने उत्पाद अगे में कॉरजांपल देखें सपूझ एक जैसे सी प्लस ओ दू इस यूखल दू सी ओ तो यह पर कार्वन और ऑसी यह दोणों मिलकर जाद यह पर नहीं ऑकसाड़क कर रहे हैं तो यहांपे जो हाद दूद्वन हैं और और उकसिजन है वह हमारे क्या हैं यह दोदों ही उत् यह दोनों चौरी यह दोनों अविकारत हैं क्या यह अविकारत या रियक्तेंट और जब इन दोनों ने आपसमें अविक्रिया की तो जो नए पदार्थ बना वह हमारा है गुद्धपार्थ यादी रूड़ को तो आपको अच्छी तरद में आ गया होगा या विकारत क्या हो अविकारत कहते हैं आप नोट कर सकते हैं कि किसी रस्रानी कर्किरियां में बाग लेने वाले जो प्रारम में पदार्थ होते हैं उन्हें ही अविकारत कहा जाता है अब वत्पात की बात करें तो अविक्रिया होने के पश्चा जो नया पदार्थ बनता है वह अमारा वत्पात कहलाता है इसके बाद देखेंगे हम जब ये चाप् gustaría पढ़ेंगे तो हम अविक्रियाओं में कुछ बिशी शब्दों का यू Earle बना C P टॉस भी फ़िर्वेन एक ऐसा हेहरो लगाया जो डेवल हेहरो है तो सिरों बाला और यांकर फिर शी 50 फींवाहर यानि यांपर वाद करें इस मार्क चिन की और यहां पर यह अलग चिनने यह हमें किस बात के इंडिकेट करते हैं यारी हमारा चिन है या हम इसे हम से सिंगल एड तो हमोस्ट ली से हम बोलेंगे इजू को हमारा दो होता है यगा सीत्रों होता है रही मतलद होता है करेंज आपके मतलब और प्लस भी है वह सी यापती है को फिल पर्ड़ य। चैस favor olması शोब है जन्से हमारा हा इस वन तो हमरा क्या है जो बर्थ पानी में बदल सकती है, और पानी बर्थ में, तो यह हमारे जिन है, वाहं को वह कुछ करेंगे, तो इसको भूलाएंगे हम, इसको बोलेंगे हम, भूलाएंगे हम, यह अब अब देखा हुआ से पनाएंगे, आप इसके बाद हम नेस्ट बात करते हैं, हम कोई भी लिखते हैं तो कभी के भी आपने अविक्रियाओं में देखा हुआ कि कुछ अविक्रियाओं के जो उत्पाद बनते हैं याने जो प्रोड़क्ट बनते हैं उन प्रोड़क्ट में ऊपर को एरो होता है को कुछ अविक्रियाओं होती है उनमें बने हुए प्रोड़क्ट होते उनमें नीचे को एरो होता है तो देखेंगे जाजे हमनी एक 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 एरो बना रहा है एक अन्य रेक्शन है जाजे यहां पर मैंने यहां पर इस यहां पर क्या मतलब लगने इस रेक्शन में ही यहां लुक्तर कर रहा है जो अमारा उत्पार बना हुआ है वह उत्पाद हमारा क्या है गैस है याने यह एरो हमारा गैस को सुखर रहा है किसको सुखर रहा है गैस है जो भी हमारे उत्पाद होते हैं उनमें जो एरो उपर को बना होगा ते सबी हमारे उत्पाद होते हैं वो गैस को बताते हैं कि यह गैस है और जिनमें हमारा जिस तरह यहां पर यह बना हुआ है यानि वह सी तरह कराते हैं तो रियक्षिन में देखा होगा कि यहां पर इस तरह से बना होगा या इसके नीचे बना है यह वह बना है वह इसका मतलब गया है यह किसी प्रजार का अब अब अच्छेप अब अच्छेप है जिसको हम सौट में एपीटी यानि प्रैसी पटेट कहते हैं यानि इस बात के इंडिकेट कर रहा है कि जो प्रॉट्ट बना हुआ है उसमें वह नीचे जम जाता है बैट जाता है तो वह हमारा पिस्वल निकेट करेगा आब अच्छ परवर्तन क्या होते हैं इसके बाद कौन से पुद्पात हम कैसे पता करते हैं यह कैस पॉर्म में या कौन चापगारत है वह प्रैसिप्रेट बना रहा है यानि अवच्छे बना रहा है तो इन को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे तो हम नेस वीडियो में हम चेप्र को हैं डीप लीप पढ़ेंगे आज के लिए अतना ही और वीडियो पसक्त वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करेंगे